इस वाले क्वेश्चन को देखो, प्रॉब्लम नंबर 3 है एक्सरसाइज का। ध्यान देना इस क्वेश्चन को, थोड़ा सा इजी है ये क्वेश्चन, आप लगा सकते हैं। अगर आप ये सारे क्वेश्चन लगा लेते हैं मेरे साथ साथ तो laws of motion बहुत स्ट्रोंग हो जाता है आपका चैप्टर। क्वेश्चन देखें, आपसे कह रहा है कि एक बॉडी है जिसका वेट 200 न्यूटन का, इस बार मास का जिक्र नहीं है, वेट का जिक्र है, तो यही फोर्स है। फिगर के अंदर दिखाया हुआ है, सब कुछ फिगर के अंदर मेंशन है। तो आप सब पूछ रहा है कि T1 की वैल्यू बताओ और साथ में T2 की वैल्यू बताओ। तो T1 T2 की वैल्यू आप बता सकते हैं। एक सिंपल काम कर लें, इस पॉइंट पर आप इन सभी फोर्सेस को रिजॉल्व कर लें, तोड़ लें। तो इस पॉइंट पर आप देखेंगे, एक काम करें, एक पहले वर्टिकल एक्सेस बना लें और एक हॉरिजॉन्टल एक्सेस बना लें। अगर आपको पता है कि ये 30 डिग्री है तो वाई ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल ये भी 30 डिग्री होगा, सिमिलर वे में ये 45 डिग्री होगा, ठीक है। तो अब आपको पता चल चुका है कि T1 जो टेंशन है वो हॉरिजॉन्टल के साथ 30 डिग्री का एंगल बना रही है, T2 45 degree का एंगल बना रही है। अगर आपको इतना पता चल गया तो फिर आप इसको रिजॉल्व कर लो, तोड़ लो। अगर आप T1 को तोड़ोगे तो ऊपर वाला जो होगा वो इसका खुद का साइन कंपोनेंट आएगा, तो T1 sin 30 degree. मैंने ये बताया कि एंगल के साथ जो आता है वो कोस कंपोनेंट आता है, तो T1 cos 30 degree. तो T1 को मैंने रिजॉल्व कर लिया। मैंने एग्जाम्पल में ये रिजोल्यूशन सिखा रखा, आप एग्जाम्पल 37 36 के आसपास है, सबको देख लें, आपको ये सिखा दिया गया है। तो ये पूछे नहीं कि ये तोड़ कैसे दिए। आप लोगों के बड़े फिर वाहियात कमेंट्स आते हैं कि ये कैसा हो गया मास्टर साहब, ये क्या कर दिया। तो हर चीज़ मैंने डिटेल में सिखा रखी है। वैसे ही आप T2 का करोगे तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट आ जाएगा इसका T2 cos 45, वैसे वर्टिकल कंपोनेंट आ जाएगा T2 sin 45। अब देखिएगा इस पॉइंट पे नीचे को देखो कितना फोर्स लग रहा है, तो 200 न्यूटन का नीचे को फोर्स लग रहा है। तो मैं इस पॉइंट का FBD बना लेता हूं जहां पर ये सारी की सारी रस्सी बंधी हुई है। इस पॉइंट पर आप देखेंगे कि नीचे की तरफ को लगने वाला फोर्स है 200 न्यूटन का, ऊपर की तरफ को लगने वाला फोर्स एक तो है T1 sin 30 और एक और लग रहा है T2 sin 45। दो फोर्स ऊपर को लग गए, एक नीचे को लग गया। हॉरिजॉन्टल में देख लो, हॉरिजॉन्टल में कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं। इस तरफ को जो फोर्स लग रहा है वो है T2 cos 45 और इधर को लग रहा है T1 cos 30 degree, ठीक है। अब एक काम कर लें आप हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को, क्योंकि ये इक्विलिब्रियम में, हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को वर्टिकल फोर्सेस के साथ इक्वेट कर दो। मतलब हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल के साथ इक्वेट नहीं करना, हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को इक्वेट करो, वर्टिकल फोर्सेस को इक्वेट करो। अब जाहिर सी बात है इक्विलिब्रियम में है तो जितना लेफ्ट को फोर्स लग रहा होगा उतना राइट को भी लग रहा होगा। तो आप लिखेंगे यहाँ सॉल्यूशन में बैलेंसिंग वर्टिकल and horizontal forces. Vertical force कौन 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 से हैं? पहला हॉरिजॉन्टल कर लो, T1 cos 30 degree ये बराबर आ जाएगा T2 cos 45 के। T1 cos 30 degree की वैल्यू कितनी होती है? Cos 30 degree की वैल्यू कितनी होती है जल्दी से बताएं, √3/2। ठीक है भाई, cos 30 degree की वैल्यू। अब वैसे ही T2 cos 45 की वैल्यू 1/√2। अगर मैं यहाँ से T1 की वैल्यू निकालना चाहूँगा तो T1 की वैल्यू निकाल लो आप, या T2 की वैल्यू, किसी की भी वैल्यू आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर एक काम कर लेते हैं, T2 की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो T2 की जब वैल्यू निकालूंगा तो √2 मल्टीप्लाई में आ जाएगा T1 के, तो T1 into √2 और √3/2 चल ही रहा था। अगर T2 निकालूंगा यहाँ से तो T1, अब √2 से ये वाला 2 काटोगे तो √2 टाइम्स कट जाएगा, क्योंकि 2 को आप ये कह सकते हो √2 इंटू √2, तो एक √2 नीचे वाला √2 काटेगा तो नीचे एक √2 रह जाएगा, तो ये मिला के लिखूंगा तो √3/2 रह जाएगा। देखो ये छोटी सी कैलकुलेशंस आप लोगों से भी आनी चाहिए, हालांकि मैंने ये भी बता दी। अब इसको इक्वेशन नंबर 1 कह दो। जैसा आपने इसको सॉल्व किया है वैसे ही आप वर्टिकल फोर्सेस के बारे में ज़रा देखेंगे। तो जब वर्टिकल फोर्सेस के बारे में देखेंगे तो क्या होगा, आपको पता है वर्टिकल फोर्सेस में सिमिलरली लिखोगे, सिमिलरली वर्टिकल फोर्सेस में कौन कौन है, 200 न्यूटन एक तरफ है और एक तरफ है T1 sin 30 degree plus T2 sin 45, ये बराबर है 200 के। वैल्यू पुट करते हैं, T1 ऐसी आ जाएगा, sin 30 की वैल्यू होती है 1/2। इसके बाद आगे चलते हैं, प्लस T2 की वैल्यू आपके पास पहले से ही है, इसको लिखेंगे T1 root में 3/2, sin 45 की वैल्यू होती है 1/√2 और 200 इधर चल ही रहा है। अब देखो होगा क्या, इसको मैं कह सकता हूँ T1 divided by 2 plus, अब देखो ये भी T1 है, √3 की 1 से करोगे तो √3 रह जाएगा और √2 की जब √2 से करोगे तो ये 2 हो जाएगा, तो वैल्यू इधर 200 एज it is चल रही है। अब देखो यहाँ से T1 upon 2 common ले लूँगा तो यहाँ से बचेगा 1 प्लस T1 upon 2 गया तो यहाँ पर √3 रह गया और ये वैल्यू है 200। अब देखो डिवाइड वाला 2 जो है जब इक्वल के दूसरी साइड में जाएगा तो भाई ये मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो T1 1 plus √3 is equal to, जब 2 डिवाइड से मल्टीप्लाई में जाएगा तो 200 के साथ 2 की मल्टीप्लाई होगी तो 400 हो जाएगा। लेकिन आपको T1 चाहिए तो 400 को डिवाइड में नीचे भेज दो इसे, मल्टीप्लाई की चीज। अब देखो T1 के साथ ये पूरी ब्रैकेट मल्टीप्लाई में है तो ये पूरी ब्रैकेट डिवाइड में आ जाएगी, तो ये है 1 प्लस √3 जरा इसको सही करके लिखो, 400 एज it is, 1 में जब √3 को जोड़ोगे, 1.73 को जोड़ोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 400 डिवाइडेड बाई 2.73। अब 400 को 2.73 से भाग कर लो तो T1 is equal to कितना आ जाएगा, 400 डिवाइडेड बाई 2.73। अब देखो मैं इसको एक काम करता हूँ, पॉइंट हटा दूँ नीचे, ऊपर मल्टीप्लाई कर दूँ 100 से। तो आप एक काम कर लो, 4000 नहीं 40,000 हो गई, 40,000 को 273 से भाग करो। जब 273 से भाग करेंगे तो ये तो 400 है, क्योंकि 273 400 में देखा जाएगा तो ये एक बार जाएगा, 273 एज it is ऐसे ही आ जाएगा। अब कितना बचेगा, 133 बचेगा। कितना बचेगा, 10 में से 3 निकाले 7 बचे, यहाँ बचे 9, 9 में से 2 निकाले 7 निकाले 2 बचे, और यहाँ बचे 3, 3 में से 2 निकाले तो 1 बचा, यही तो बचेगा, 127 बचेंगे। 127 में नहीं जाएगा, उतार लेंगे यहाँ से 0, तो ये आ जाएगा 1270। अब अगर जाहिर सी बात है 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 3 दूनी 600 आ जाएगा, 4 से करते हैं तो 27 चौक कितने होते हैं, 27 दूनी 54, हाँ कहीं ना कहीं 4 बार से मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू आ जाएगी। तो 4 3 12 का 2 हासिल लगेगा, 4 7 28 और 2 30 का 0 कैरी 3, 4 दूनी 8 और 3 कितने हो गए, 8 और 3 हो गए 11, बिल्कुल सही। घटाएंगे तो 10 में से 2 निकाले 8 बचे, यहाँ रह जाएंगे 6, एज it is उतार दोगे, 2 में से 1 निकाला 1 बचा। 168 है, अगला 0 उतार लो, नहीं जाएगा तो अगला 0 उतार लो, ये आ जाएगा 1680। अब 1270 हमने लिखा था 4 बार, तो 5 बार में I think कि ये बैठ जाएगा 12 13 14, तो 1500 कुछ बैठ जाएगा, तो ये 6 बार जाएगा। तो 6 3 18 का 8 हासिल लगा 1, और 6 7 42 और 1 43 का 3, क्योंकि 6 3 18 का 8 हासिल लगा 1, और 6 7 42, 42 और 1 43 का 3 कैरी 4, और 6 दूनी 12, 12 4 16 का 16 16। अब देखो ये 80 है, 80 में से 40 निकालेंगे, इसको 40 मानो तो 40 बचेंगे, लेकिन बचेंगे कितने, 42, क्योंकि ये 80 नहीं है, ये 38 है। 10 में से 8 निकाले 2 बचे, और यहाँ रह जाएगा 7, 7 में से 3 निकालेंगे 4 बचेंगे, सब में से 0 लगा देंगे, पॉइंट बढ़ा देंगे 0, 420 आ गया। तो 420 I think कि ये एक बार चला जाएगा, क्योंकि 2 बार भेजोगे तो वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी, है ना। तो 146.1, तो आप इसको कह सकते हो कि ये वैल्यू आ रही है 146.1, आगे कुछ ले लो, समथिंग समथिंग 3 ले लो, ऐसा आ जाएगा, है ना। तो ये आपके सामने T1 की वैल्यू आ चुकी है। जैसा आपने T1 की वैल्यू निकाली है 146.13 न्यूटन, वैसे आप T2 की वैल्यू कैलकुलेट करोगे। इसको पुट कर देता हूं, पुट इन इक्वेशन 1। क्यों? क्योंकि आपने इसको इक्वेशन 1 क्या रखा था, तो T2 निकालना है तो T1 की वैल्यू यहाँ पुट करो, आपके सामने आ जाएगा। तो T2 is equal to कितना हो जाएगा, T2 is equal to हो जाएगा T1 √3/2।
ठीक है, T1 की वैल्यू 146.13, √3/2, √3 की वैल्यू होती है 1.73 और √2 की वैल्यू होती है 1.41। ठीक है, अब एक काम कर लेते हैं, पॉइंट से पॉइंट खत्म, 173 को 141 से भाग करो, एक बार चला जाएगा 141, घटाने में कितने बचेंगे 2, यहाँ से रह जाएंगे 3, 72 पॉइंट लगा दिया, 0 बढ़ा दिया, दो बार चला जाएगा तो 2 कम 2, 4 दूनी 8, 2 कम 2, घटाएंगे तो कितना हो जाएगा 10 में से ये 8 बचे, 1 ये 3 बचेंगे 38, पॉइंट लगा हुआ 0 बढ़ा दिया, आ जाएगा 380। अब भी दो बारी जाएगा तो 1.22 वैल्यू आ रही है इसकी, तो 146.13 की 1.22 के साथ मल्टीप्लाई कर लो, इसको आप 146.13 कह दो, इसको आप 122 पूरा कहो, या आप इसको 0.3 पॉइंट इसके एक काम कर लेते हैं, इसको आप 146 कह लो, 146.1 जो हमारा आ रहा था, इसको 1.22 एज it is ले लो, थोड़ी सी कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। 146, इसको आप कहो 1661 और इसको कहो आप 122। चलो करो, 2 एकम 2, 6 दूनी 12 का 2 हासिल लग गया, 4 दूनी 8 और 1 9 का 9 9, 2 एकम 2, 2922 आ गया। फिर से लिखेंगे आप इसको ऐसे ही क्योंकि दो बार है, फिर आप एक की मल्टीप्लाई करोगे तो 1661 आ जाएगा, तो ये आ जाएगा 61, 1461, तो ये 4 आ जाएगा, 2 4 10 और 2 12 का 2 हासिल लगा 1, 10 6 16 17 18 का 8 हासिल लगा 1, 4 और 2 6 और 1 7 का 7 ही 7, और ये एक ऐसा जाए। पॉइंट कितने के बाद आएगा, 2 और 1 3 के बाद, तो 1 2 3 के बाद पॉइंट आएगा, तो वैल्यू आ जाएगी 178.24। राउंड ऑफ कर दो इसको, राउंड ऑफ कर देंगे तो वैल्यू आ जाएगी 179 अप्रोक्सीमेट। इससे थोड़ी सी फालतू आएगी क्योंकि हमने कैलकुलेशन थोड़ी सी कम कर दी थी यहाँ पर 2 हटा के, तो वैल्यू आ जाएगी 179। तो ये T2 की वैल्यू आ जाएगी। तो होप सो T1 T2 clear हो गए होंगे। T1 की वैल्यू 146 और T2 की वैल्यू 169। देखो T2 की वैल्यू 169 और T1 की वैल्यू 146.4 है ना। पॉइंट हमने डेसिमल तक सॉल्व नहीं किया, आप करोगे आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेशन बच जाएगी आपकी, अगर ऐसे करते हैं तब भी ठीक है। होप सो क्लियर होगा। चलिएगा अगले एग्जाम्पल्स की तरफ को चलते हैं, अगले क्वेश्चंस की तरफ को चलते हैं।